चोटी चडिया इसे प्रस्तुत कर रही हैं तृती चौधरी एक थी गौरईया एक दिन की बात है पानी बरस रहा था गौरईया ने सोचा मैं क्या करूं कहां जाओं गौरईया ने एक केले का पेड़ देखा उसने केले के पेड़ से कहा केले के पेड़ पानी बरसा है क्या मैं तुम्हारे पत्तों में छिप जाओं केले के पेड़ ने कहा नहीं नहीं छोटी चडिया मेरे पत्तों में तुम कैसे छिप सकती हो मुझे में डालिया तो होती नहीं बस ये बड़े बड़े पत्ते हैं वो भी हवा चलने पर हिलने लगेंगे तब तुम क्या करोगी अच्छा यही है तुम किसी और पेड़ पर जाओ गौरया आगे गई उसने एक बबूल का पेड़ देखा बबूल के पेड़ से गौरया बोली बबूल के पेड़ देखो पानी परस रहा है क्या मैं तुम्हारे पत्तों में छिप जाओ बबूल के पेड़ ने कहा नहीं नहीं छोटी चिडिया मुझ पर तुम कैसी बैठोगी देखती नहीं मुझ पर कितने कांटे है तुम्हें कांटे चुभेंगे तब तुम क्या करोगी अच्छा यही है तुम किसी दूसरे पेड़ पर जाओ गौरया वहां से उड़ी फुल और पहुंकी बरगद के पेड़ के पास वो बरगद से बोली बरगद भईया ए बरगद भईया पानी बरस रहा है क्या मैं तुम्हारे पत्तों में छिप जाओं बरगद का पेड़ बोला हाँ हाँ बैठ जाओ इधर और भी बहुत से पक्षी बैठे हैं कौरईया यानि वो छोटे चिडिया बरगद के पत्तों में दुबा कर बैठ गई पानी बरस रहा था और भी बहुत से पक्षी बरगद के पेड़ पर बैठे थे फला कौन कौन से कोयल, कववा, कबूतर और तोता केले के पेड़ पर एक भी चिडिया नहीं थी बबूल के पेड़ पर एक भी चिडिया नहीं थी सब ही चिडियां बर्गत के पेड़ पर बैठी थी चिडियां गा रही थी बड़ा सभी पेड़ों से बर्गत सब पेड़ों से अच्छा बर्गत बड़ा सभी पेड़ों से बर्गत सब पेड़ों से अच्छा बर्गत बच्चो तुमने ये कहानी तो सुन ली अब ये बताओ कि बर्गत के पेड़ पर कौन-कौन से पक्षी बैठे थे लो इनकी आवाज सुनो और पहचानो बैठे पहचाना जोर से बोलो जड़ा हाँ तोता ये आवाज दो हम रोज सुनते हैं न बैठे ये तो सब बता रहे हैं ये क्या है कव्वा है ना ये मीथी मीथी आवाज भला किस कीरिया की होती है हाँ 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 भई ये है कोयल ये क्या है जरा सोचो हाँ हाँ ये है कबूतर अच्छा बच्चों तुमने चिलियों की आवाज पहचान कर उनके नाम तो बता दिये अब एक और बात बताओ जब पानी बरसा तो गोर रहिया कौन कौन से पेड़ों के पास गई पहले वो उस पेड़ के पास गई जिसके ऊपर डालिया नहीं होती बड़े बड़े पत्ते होते हैं कौन सा पेड़ था वो अरे भाई जोर से बोलो न हाँ केले का पेड़ फिर गोर रहिया गई उस पेड़ के पास जिसके लंबे नुकीले काटे होते हैं कौन सा पेड़ होता है वो बबूल ठीक एक पेड़ खुब बड़ा होता है गोल गोल पत्ते छोटे लाल लाल फल और मोटा तना पहचाना भाई कुछ बच्चे अभी नहीं पहचान पाए अरे ये वही पेड़ है जिसकी जटाएं लटकती है अब समझे हाँ बर्गत का पेड़ गोरेया बर्गत के पेड़ के पत्तों में ही तो छूपकर बैठी थी बच्चों तुमने आज कहानी सुनी एक चिर्या की और अब ये गीच सुनो चूंचूंचीरिया का चूंचूंचूंचीरिया पेर पे बैठी थी नीचे आए बिल्ली चिरिया डर गई चूंचूंचीरिया पेर पे बैठी थी चूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ बैठी थी। भाई बच्चो अभी तुमने गाना सुना। अब ये गाना पहले मैं गाऊंगी और बाद में तुम गाना। ठीक। कैसे डरते हैं भाई जरा डर के दिखाओ। नीचे आई बिल्ली चेडिया डर गई। बच्चो चेडिया कैसे उड़ती हैं? अपने दोनों हाथ फैला कर बताओ, हाथ हिलाओ और साथ साथ गाना गाओ। उपा चड़ी बिल्ली चेडिया उड़ गई। चूँ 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 चीडिया पेर पे बैठी थी। बच्चो तुमने ये गाना गाया, तुम्हें याद हो गया ना? बच्चो अब एक और गाना सुनो। आया, आया, प्यारी चूचू आया, प्यारी चूचू आया, आजा आजा प्यारी चुचु आजा आकर दाल का दाना खाजा प्यारी चुचु आजा तु है कितनी प्यारी प्यारी गाती मीठा गाना अपना प्यारा प्यारा गाना आकर मुझे सिखा जा दिखा जा दिखा जा अपना प्यारा प्यारा गाना आकर मुझे सिखा जा आजा आजा प्यारी चुचु आजा जाली जाली पर खुदक खुदक कर कैसे नाच दिखाती अपना प्यारा प्यारा नाच आके मुझे सिखा जा प्यारा प्यारा नाच भी अपना आके मुझे सिखा जा दिखा जा आजा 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 आजा